हेलो लाइफ इन नेचर में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हेल्थ के लिए क्यों फ़ायदेमंद है कार्तिक मास का महीना। इस महीने को बीमारी दूर करने वाला महीना क्यों कहा जाता है? धर्मशास्त्रों में माघ, बैशाख और कार्तिक में नित्य स्नान का जो विधान दिया गया है, उसके पीछे का उद्देश्य शरीर की शुद्धता है। पवित्र नदी, समुद्र, सरोवर, कुआँ और बावड़ी जैसे प्राकृतिक जल स्रोतों में किया गया स्नान अति पावन माना गया है। धार्मिक तौर पर कार्तिक मास का बड़ा महत्व है। बताया गया है कि इस महीने में शीत ऋतु की शुरुआत होती है, इसलिए माना जाता है कि इस महीने का शारीरिक, मानसिक और धार्मिक रूप का बहुत महत्व होता है। इसी कार्तिक मास के शुरू होते ही कार्तिक स्नान की भी शुरुआत हो जाती है। शास्त्रों में कार्तिक मास की बड़ी महिमा बताई गई है। मान्यता है कि इस मास सुबह उठकर पवित्र नदी, सरोवर या कुंड में स्नान कर भगवान विष्णु की आराधना करते हैं, उनको श्री हरि की कृपा प्राप्त होती है और मानव जीवन में बहुत लाभ होता है। चलिए जानते हैं कि कार्तिक स्नान के पीछे वैज्ञानिक कारण क्या है। वर्षा ऋतु में आसमान बादलों से ढका रहता है, ऐसे में कई सूक्ष्मजीव पनपते हैं और रोग फैलाते हैं। वर्षा ऋतु के बाद जब आसमान साफ होता है और सूर्य की किरणें सीधे पृथ्वी तक आती हैं, जिससे रोगाणु समाप्त होते हैं। ऐसे में प्रकृति का वातावरण शरीर के अनुकूल होता है, वायु शुद्ध होती है और इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। प्रातःकाल उठकर नदी में स्नान करने से ताजी हवा शरीर में स्फूर्ति का संचार करती है। इस प्रकार के वातावरण से कई शारीरिक बीमारियां अपने आप ही समाप्त हो जाती हैं। यही कारण है कि कार्तिक मास में सुबह नदी में स्नान करने का विशेष महत्व। आइए जानते हैं कार्तिक स्नान करने की विधि क्या है। कार्तिक माह में सूर्योदय से पहले उठकर स्त्री और पुरुष पवित्र स्नान के लिए जाते हैं। सबसे पहले गंगा, विष्णु, शिव तथा सूर्य का स्मरण कर नदी, तालाब और पोखर के जल में प्रवेश कर अपना आधा शरीर पानी में डुबाना चाहिए और जल में खड़े होकर विधि पूर्वक स्नान करना चाहिए। गृहस्थ व्यक्ति को काला तिल तथा आंवले का चूर्ण लगाकर स्नान करने का विधान है। सप्तमी, द्वितीय, नवमी, दसवीं, त्रयोदशी तथा अमावस्या को तिल और आंवला मलकर स्नान करना नहीं चाहिए। कार्तिक स्नान का संकल्प लेने वाले को इस महीने तेल नहीं लगाना चाहिए। इन सभी नियमों का पालन करने से स्वास्थ्य के साथ स्वास्थ्य के साथ जीवन में अन्य फायदे भी होंगे। अब तो आप कार्तिक माह में स्नान करने के फायदे जान गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। Thank you.